DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV India. Corona और लॉकडाउन के समय आज देश की गिरती अर्थव्यवस्था के लिए एक बहुत अच्छी खबर आई है। कोरोना से जहां देश और दुनिया की मौजूद अर्थव्यवस्थाओं को लगातार झटके लग रहे हैं, अर्थव्यवस्थाओं की रेटिंग देने वाली एजेंसियां रेटिंगें घटाई जा रही है और इसी बीच भारत के लिए एक बहुत अच्छी खबर आई है। फिच रेटिंग्स ने कहा है कि अगले वित्त वर्ष यानी 2021-22 में भारत में फिर से 9.5 फीसदी की काफ़ी ऊंची ग्रोथ हासिल की जा सकती है। एजेंसी ने बुधवार को एक रिपोर्ट जारी कर यह बात कही। गौरतलब है कि अलग-अलग रेटिंग एजेंसियों ने कोरोना काल में भारत की अर्थव्यवस्था के 5 से 6 फीसदी की दर से सिकुड़ने का अनुमान लगाया है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक फिच रेटिंग्स ने बुधवार को जारी अपनी एपीएसी सॉवरेन क्रेडिट ओवरव्यू में बताया कि इस महामारी ने भारत के ग्रोथ ओवरलुक को काफ़ी तेज़ी से कमज़ोर किया और काफ़ी ऊंचे सार्वजनिक कर्ज के बोझ जैसी चुनौतियां भारत के सामने पेश की है। लेकिन वैश्विक संकट के बाद भारत की जीडीपी ग्रोथ फिर से बीबीबी कैटेगरी के देशों की तरह लौट सकती है, लेकिन उसके लिए शर्त है कि इसके वित्तीय सेक्टर में महामारी से अब और नुकसान नहीं होना चाहिए और अगर नुकसान होता है तो अगले वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी ग्रोथ 9.5 तक नहीं हो पाएगी। जैसा कि सबको पता है कि कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए भारत सरकार ने 25 मार्च से दुनिया का सबसे बड़ा लॉकडाउन लागू किया है और इस लॉकडाउन के चलते देश में आर्थिक गतिविधियां बुरी तरह प्रभावित हुई है। लेकिन अब कई सारी ढील देने के कारण आर्थिक गतिविधियां धीरे-धीरे सामान्य हो रही है। आपको ये भी बता दें कि पिछले हफ्ते रेटिंग एजेंसी मूडीज ने कोरोना संकट के दौर में इकोनॉमी की खराब हालत को देखते हुए भारत की सॉवरेन रेटिंग को घटा दिया था। अभी तक भारत की रेटिंग बी ए ए टू थी, जिसे घटाकर बी ए ए थ्री कर दिया गया था। ये निवेश के लिहाज से सबसे कमजोर रेटिंग है। इसके नीचे बस जंक यानी कूड़ा रेटिंग ही बचती है। इस बात ने भारत सरकार के लिए चुनौतियां बढ़ा दी है, क्योंकि इससे देश के निवेश पर असर पड़ता है। आपको बता दें कि लॉकडाउन से प्रभावित अर्थव्यवस्था को सपोर्ट करने के लिए केंद्र सरकार ने 20 लाख करोड़ के आत्मनिर्भर भारत पैकेज की घोषणा की थी। साथ ही रिजर्व बैंक ने भी रेपो रेट में बड़ी कटौती की है।